कर दो लोग दसपना से लेके जगदंबा जंक्शन की तरफ जा रहे हैं ओके यहीं पर हूँ अब एंबुलेंस को क्यों रुका रहा है वह नहीं तु अरे खौने भाई नहां शुरुती इसमें नहीं है अच्छा अभी अभी एक एंबुलेंस ने सिटीपुरम जंक्शन क्रॉस किया है ओके जा रहा हूं सुनो सुनो संपत्विनाय टेंपल से लेफ ले लो और फ्लाइओवर पे जाओ फ्लाइओवर ओके वो तुम्हारे साम नहीं है हाँ वह सौ मीटर की दूरी पर है याँ खोलो रुक जाओ यहां इसमें भी नहीं है क्या इसमें भी नहीं है मैडम रेल्वेस टिशिम के पास अच्छा रेल्वेस सेशं की तरफ एक और एंबिलन्स जा रही है नहा ले लेफ्र व्राइट लेफ्र लेफ लेलो ऌके वह तुमः बहुत पास है अक्छा एए कौँ ए रदू नेहा इसमें भी नहीं है अलिपुरम जंक्शन पोस्ट के पास एक एम्विलेंस बहुत देर से रुकी हुई है इसमें कोई भी नहीं है नहीं है इसमें कोई भी नहीं है हो भाई कौन है तू है मौल से जिस लड़की बलाए वो कहा है कौन सी लड़की मेरा गाड़ी खराव हो गया मैं कब से इधर ही हूँ लेसर लेसर हां बूलो रोजल की तरफ एक अम्बूलेंस जा रही है ओके जा रहा हूँ लेक्षर रहा है राइत लेलो राइत अँद स्ट्इट जाओ चल मस्कें वेक्ष्ट लेक्षेलेलो स्ट्इट ओक। झाओ वहाँ से स्टेट जब अरे, वाई है व्यावी स्टॉप्ट निया यहाँ पर डड़ एंड है कुछ तो सोचो, अपने बास टाइम नहीं है अच्छा सुनो, एम्बिलन सिगनल के पास्ट रुकी है, फ्लीज मेक इत पास्ट इंगे चारो कि अच्छा सकतुर रहाँ कि अच्छारी के पास्ट कि अपिलेंस वहां से आगे पढ़ रही है कि अरे रुको एम्विलंस तुम आगे चले गया हो उनके आगे किसे जारो हां तुम आगे चले गया हो तुम्हारे आगे कुछ भी नहीं है एम्विलंस तुम फीशे-फीशे जा रही है राइट से आके जारी है तुम हिल भी नहीं हो मौँ भू, मौँ पाँ मौँ भूँ स्कर्दावाँ बाई, उठा ले क्या हमें ये दो मचली एक साथ नहीं चाहिए, अकेली मचली चाहिए, सबर रखो एक चाय बुल हाई एक चाय मेरे ले एक चाहिए, सुनिये, जरा वो देंगी क्या यूप ले खाय १ो ag कर्याओ ले एक चाहिए, सुनिये, जरा वो दूब हाई, सुनिये घूब लाई ले लीग, स्सक्रीख तड़्याए, जरा वोफया की जरा ले दो अए तू जन्दिकारी लेग रहा है, ठीक है कि थी जन्दिकारी लेप रहाए, डीक है हाँ, प्लेट वहां रहा है, प्लेट जूस, रहाए, अच्छा सलाइट था है और खिर लाइट आरे है या पर अपना बंदा दीकारी नहीं दे रहा है सब्सक्राइब हाँ, आग cucumber. को हम रसमेट में आजाएगे अरे कितना टाइम लगता है सब वेट कर रहे हैं भूरत निकल रहे हैं चल चल कार में बैठ चल्दी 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 स्टार्ट कर कार में सिर्फ तुम ही कपड़े बदल सकते हो दिदी तो क्या करूं टाइम नहीं है कि अगरा देखो मेरा बेटा आहीं गया ना कितने दिन हो गए उसे देखें में आगे अगे कि अगे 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 थे आपट अगे तो चल्दी में तुम्हारी नजर उतारती हूं कि अगे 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 नहीं हो गया अगे अगे अगेजमेंट में को इतना लेटाता है अब देखाना कैसी रूड़ गई यह वो आप लोग अपनी बातचित बात में कीजेगा मुर्थ का समय मिता जारा है जल दिया यह जजमान विवाह के लिए श्रावन्त रित्या के दिन मतलब ठीक आज के ही दिन तीन महीने के बाद बहुत यह चाश्योब महुर्थ है ठीक है तो यही तै रहा ठीक है जजमान मैं आठ बजे श्रीमती बेलागा कुंडी वेंकट राओ के जेश्ट शुकुत्र चिरन जीवी बेला कुंडी रवी की वत्ल कुंडी जी की एक लौती पुत्री चिरन जीवी लक्षमी सो भाग्यवती से विवाह करवाने का बड़े बुजुर्गू ने तै किया है जो सर्वसम प्रमति से स्विकार्या है यह चिमन मा अगना दिपते नमा हां जुट्याओ तुम्हारा है एक दूसरे गुटी पैनाओ बीठी चेलों ओम एक दन्ताय वित्मै वक्क्तुन्डाय दीमै तन्लो झति प्रचूतयात यह वर माला पकड़िया है तर्वबनकल मांगल्ये शिर्वारा दुर्णादिके रदे रदे पक्षिन्या कितने सुंदर लग रही हैं नातक मत कर क्यों एंगेश्मिंट के दस तिन पहले आने को कहा था दस मिनट पहले आते हैं क्या प्लीज एक्चुली अप्लीज अरे बात तो सुनों अब शादी होने तक यहीं रहूंगा जा मैं तो नहीं मानूंगी प्रामिस शादी होने तक मैं यहीं रहूंगा ओके अब मुश्कुराओ ना चल ठीक है जो मैंने घड़ी मंगवाई थी बुलाए क्या लास्ट टाइम जब मैं घड़ी लेकर आय था वो कहां गई वो वो गड़ी खो गई क्या जिसे गिफ्ट की वैल्यू नहीं उससे देकर क् करेंगे तो सारी हम ठीक होँड़े दाधा तो मैंसी रोगी तुम्हारे लिए सेम घड़ी लिगराया हूँ यहां तो थेंक यू फैया अ हां बस बस टुके हुआ हुआ है क्या हुआ हुआ क्यों अब तक स्केरट ने छोड़ी क्या अरे मैंने कबकी छोड़ी सिगरेट हां पापा ए निए पाल सोनो नहां बोलो ना ए इसम्मल के जल जाएगा वैसे एक इंग्लिश पोईट ने कहा था देरेलेशनिश्टिट इस पार बैटर देन देरेलेशनिश्टिट इपल अराउंड यू उसने एसा कियो कहा था मुझे तो बिल्कुल समझ महीं नहीं हाया तो इतना ज्यादा सोच के तेरा प्रें स्ट्रें बद करा उसका मतलब यह है कि हमारी जिंदगी में लाइफ-लॉंग हमारे साथ रहने वाले कुछ लोग आते हैं पर लास्ट में हमारे साथ रहने के विंती करने पर भी वो छोड़कर चले जाते हैं और बताए भीना आने बाले और तुम चली जाओ कहने पर भी लास्ट अग रहने बाले एक सिग्रेटी होती है इतना लंबा मतलब है मुझे तो समझ भी नहीं हाएगा लिखने वाला समझदार है इतना ही काफी नहीं है क्या पढ़ने वाला बेवकुफ होतो चलेगा एए अरे अरे अंदर कोई भी नहीं है अरे अभी कौन हो सकता है अंकल जी हुए तो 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 तू जा के खोल तू खोल हम दोनों मिल कर खोले क्या अरे अरे हैपी तू का जारी है इधर आना एए तू बता दे न अगरबती चला रहे थे अरे बात्रूमे कोई अगरबती क्यो चलाएगा तरके मारे बता नहीं क्या-क्या बोल रहा हूं मैं अरे अरे तो कितनी सारी बाते बनाते थे नेहा मैं तुम्हारे बिना एक साल भी नहीं रह पाऊंगा पांच साल पांच साल हो गए तुम्हे एक बार भी मुझसे मिलने के लिए इंडिया नहीं आये है ना उपर से मुझे एरपोर्ट पे आने के लिए भी मना कर दिया एक magic होता है, दूर होने पर हर दुख पास आने के कुछी पलों में चला जाता है, चला गया? अच्छा पैसे, दीवार कुदनी की आदग गई नहीं तुम्हारी, हाँ? हैपी, अरे आकर सुझाओ, अरे, क्या हला मचा रहा है ये, आराओ रुक, हैपी, आरे, क्यो भोक रहा है? है, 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 क्या हुआ? चल्चल, सब सो गया है ज़ल अरे क्या मस्ति कर रहा है क्या मस्ति कर रहा है प्रिया क्या हुआ प्रिया मैं तुम से पूछ रहा हूँ मैं प्रेग्निन ठुप भाया तो इसके लिए फांस ही लगा लोगी इस बार में शादी के तीन मेने बात बताती तो पूरे घर में त्योहर होता ना तो मुझे एक बार फोन दो अपना रवी के साथ बात करता हूं रवी के साथ बात करता हूं रवी नहीं है प्रिया मैं कुछ समझा नहीं रवी का नहीं है मैं तो फिर कौन प्रिया बोलो प्रिया मा पापा से तुम्हारे सास ससुर से चाहो तो जीजू के पैरों पर गिरकर में मना लूंगा वो कौन है बोलो प्रिया मुझे नहीं पता बैया कोई बात नहीं है प्रिया मुझे बता हूं मैं देख लूंगा मैंने कहा न मुझे सच में नहीं बता बैया तुम किसी पार्टी में गई थी, वहां कुछ हुआ था क्या, कुछ भी हो पिरिया, मुझे बताओ, मैं कह रहा हूना कि मैं देख लूँगा, चाहे कुछ भी हो मुझे सच में नहीं पिता भेया मैं तब से पूछ रहा हूना, बार-बार एक ही बात कह रही हो कुछ भी हो देख लूँगा, मैं कह रहा हूना, एक लड़की उसकी जानकारी के बिना कैसे प्रेगनेंट हो सकती है, तुम बोलो, मुझे कुछ नहीं पता, एक लड़की उसके जानकारी के बिना प्रेगनेंट कैसे हो सकती है, पता है, बताओ प्रिया पिंकी प्रॉमिस भेया, मुझे सच में नहीं पता कैसे हुआ हिए क्या हुआ है, इतना अर्जेंटली क्यों बला है प्रेशन का नाम और आपका रिष्टा लिखिए ब्रदर लिख रहे हैं, देखो, मैं जब से याप आए हूँ ना, सब को वही लिखते देखा है प्रेशन के जंब साउख से रहे है सुनो Ol bend, excuse me, brother नहीं, husband लिखिए she is my wife sorry sir.. shut up जो हुआ गलत है लेकिन कर बेख्या सकते हैं इस बात को किसी को बताने के जरुवत नहीं है तुम कर जो हमें अभी आता हूँ रो मत वी दो मत क्या हुआ बटी रो क्यों रहे हो इसे क्या हो गया है ह्म लोग है नो तुम्हेरे साथ ऐसे नहीं रोते हर लड़की से सुष्ञाल जाने से पहले रोती है तुम लोग सब क्यों रो रहे हो फूंंब पापा माँ अर Cant decides will रोला रहे हो इसे रुख जाओ ना मान चीड आप चलिए आगहा आप भी मा असल में तुम्हारी कारण दोना शुरू हो गया पापा जब बताओ तुम्हें रेडी करके लिए आता हूं ना अगर जिस घर में जा रही हो प्यार सित्यान रखने वाला पती है कल से तुम्हारी नई जिन्दगी शुरू होगी मुझ पर भरुजा रखो तुम्हारे साथ जिन्दगी भर रहने वाला इंसान तुम्हारा साथ दे रहा है अगर वो साथ नहीं देता तो बात समझ में आती है तुम्हारे रोने के कारण अगर हम चिंतित हो जाए तो ठीक है देखो तुम रोरी हो तो वो कितना चिंतित हो रहे हैं मरने के लिए एक बड़ा कारण है तो काफी है प्रिया पर जीने के लिए एक इंसान का प्यार भी काफी होता है और तुम्हारे पास तो दो दो परिवार है बात को समझो प्रिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो अरे देखें रो ये मत चुपो चाहिए देखो कितनी अच्छी लड़की आगे माँ माँ मेरे बेहन की शादी है माँ ऐसे रहो कि तो कैसे चलेगा देखो बेहना कितनी सुन्दर लग रही है सुनो एक ती काज की गुडिया अंदाज था जुदा सुनो एक ती काज की गुडिया अंदाज था जुदा सब की प्यारी थी दुलारी उसके जैसा न कोई तुमर तुमर दलना यंदाज तुमर दलना युदा तुमर दलना युदा आफले लाए याए झाले लाए को विदाई तक पहुचा दिया तुमने जैसा कहा है वैसे सब भूलकर हैपी रहने की कोशिश करूँगे पर मेरे साथ जो हुआ तुम खोश रहोगी ना जाओ प्रिया जाओ जाओ को जाओ चीश आज़ा प्राव ला देना अमें ठीक से मारना आउट कर इसको अरे मिस्स कर दिया यार अही आश तंप का लेके जा रहे हो हम खेल रहे है कर दो रहे है कर दो कि अधर ने रहे हो दो ऑन अधर आजाओन के लाओचा खेल आचाल आउड़ है कि निए एक पागर को अरे खुड़ेंस ने डिलाए कि अ गपित प्रश्ड कान खराब हो गया कि अ है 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 कन निर जो पर खुड़े दुसे है झाल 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 इसे पैचानता है नहीं बता भाई हाँ याद आगया प्रिया इस लड़के गरम प्रिया है ना भाईया बहीं से जानता हूँ मुझे अच्छी लगती थी पर उसके अलाव और कुछ नहीं जानता मैं सच कह रहा हूँ, मैं उसको अभी मिला भी नहीं, बात भी नहीं कि, मुझे छोड़ दो, प्लीज, सच भी उसके अलावा अमारे कॉलिज का एक सीनियर था जो उसकी पीछे पड़ा था, बोलता था, वो उससे प्यार करता है ए, कौने में तू, क्यों मार रहा है कौने में तू, क्या जाए तूजए ए, क्या जाए तूजए कि अाए वोड़ा कहा है क्यों में तूजए सभी– प्लिज trailer क्या चाहिए तुझे एस पहचाना यह लड़की पहचाना क्या है कोलेज में इस लड़की के पीछे में पड़ा था यह साहिए लेकिन किना भी ट्राइ करने के बाउजुद्य है पठी इसलिए मैने इस से छोड़ दिया लेस पूज़ा छोड़ दो और एक लड़का फेस्बुक पर उसे बहुत डिस्टरब करता था भाया, गंदे-गंदे मैसेज़ भेशता था उसे, ब्लॉक करने पर भी दुबारा दूसरे अकाउंट से उसे मैसेज भेशता था है, तेरा प्रोब्लम क्या है, क्यों मार राम लोगों हो हुआ वाह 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 Yाह यह लड़की कौने जानता है, इस लड़की को पैचानता है, इस लड़की का नाम प्रिया है, आप तो बता दिया मैंने, इस लड़की को मैंने मेसेज करना काप का बंद कर दिया, सच बोल, सच तो कह रहा हूँ, सच सच बता, इतने ही पता है, मुझ पर भरो से करो सर, एक मिन मेरे एक भी मेसेज का रिप्लाई नहीं किया, इसलिए मैंने उसे मेसेज करना हमेशा के लिए बंद कर दिया, मैं बिल्कु सच कहा रहा हूँ सर, मेरे बात पे यकिन करो, अरे बेटा, यह क्या, इतना खुन कैसे क्या हुआ, इतना खुन बह रहा है, और क्या कुछ नहीं हुआ, चलो होस्पिटल चलो, मा एसा कुछ नियुआ है कह रहा हूँ ना चुप चाप मेरे साच चलो तीन दिन के दवाई लिकर दे रहा हूँ ले ले ना ठीक हो जाएगा मैं अभी याता हूँ मा संभल कर हेलो सुनो ना ठीज रें शुरुप नगर बर्दे है सब लोग कहरें कि हम दोनों को आना जाहा हूँ याज नियुप अपूँगा तुम चली जाओ हे यासा क्यों मैं आज नियुप आपूँगा कहरा हूँ ना नियहा अभी तुम कहा हूँ ऊस्पिटलमे हूँ कि मेरा नाम किर्थी है मंपी बापा मुझे माफ करदो मैंने कोई कलती नहीं की है ना मेरा कोई बॉइफ्रेंट ना मैं किसी के बूमी पद डॉक्टर ने कहा कि मैं प्रेग्णेंट हूँ कैसे हुआ मुझे नहीं पता क्या करूं अब रास्ता समझ नहीं आ रहा मेरे पास एक वह पानी बातल है यह सर देना वह लड़की कैसे हुआ पहले पियो माँ पानी पियो आराम से मम्मे पपा को मूह नहीं दिखा पाऊंगी किसी भी तरह मेरा एबॉर्शन करवा दो ऐसे डॉक्टर से उसे कहते में ने सुना था तुमारे साथ कोई होना चाहिए तभी मैं एबॉर्शन कर पाऊंगे ऐसे डॉक्टर कह रहे थी मच्या अगर ऐसे जान देने लगी तो हम जैसे माता पिता कैसे जीएंगे बेटा क्या होगा उनका जो अपने बच्चों को अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते हैं क्या कहूं बेटियों का अच्छी तरह से पालन पोशन करना यह कोई मामुली बात नहीं है अगर हमारे साथ ऐसे माँ रुक जाहों माँ हमारी प्रिया सोना है ऐसे परिस्थेती कभी आने नहीं देगी हुआ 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 है राइटर जी है क्या हाँ वो रहा हुआ है नमस्ते सर सर मैं हुआ गंगा बैठो बेटा कि पिताजी ने फोन किया था सारी फॉर्मलेटी पूरी हो गई है अभी पेपर आएगा तुमस पर साइन कर देना बाकि हम देख लेंगे ओकिसरे चा परदस्ते बिटा बहुत थासी आ रही है हाँ है और अब है अब सर कल रात से मेरी बेटी लॉट कर नहीं आई है तोड़ा बीजी हूँ 400 दो क्या है देख इसकों को इसे सब्मेट करने के लिए जा रहा हूं सर 692 इंगा देख लेला जरा सर मेरी बेटी का मिसिंग केस है इस this time अब सु हां सर्थ, कल शाम से मेरी बेटी घर नहीं आई है उसार हमारी बेटी नहीं मिल रही है, और आप ममभाईल में विजी है तुम जरा रुको, ये लीजीए आपकी बेटी का नाम, आपकी बेटी का फोन नमबर, आपके बेटी कौन से कॉलेज में पढ़ती है, उसके कौन कौन से फ्रेंड्स हैं, उनके नाम, उनके फोन नमबर, उनके अड्रेस, इसमें सब लिख दीजिए, इंक्वाइरी करेंगे, आपकी बेटी अगर मिल गई, तो आपको इंफर्म करेंगे बस वो बात नहीं है सार बता दिया है वो लड़की है जलो चलते हैं सर चाहे जाए गास खाने वाला जानवर कम से कम दूद तो देता है सर विश्वत लेकर उने उनकी बेटी मिल जाएगी ऐसा कम से कम भरोसा तो दे सकते थे न आप यह आपके घर हुआ होता तो क्यों बेटा सोशल रिस्पोंस्बिटी ले रहे हो पुलिस वाले के सामने बैठ कर फिल्मी डाय लेकिन देने वाले के लिए तो कुछ ने बोला तुमने आज कल मिसिंग कम्प्लेंट का मतलब है रोड पर जो राकि पहने हुए कोवे की तरह काओ काओ करते हुए पूरी सिंसिरिर्टी के साथ गलिों में घुमते रहते हैं घुमते घुमते जब ठक जाते हैं तो सब को इंट फॉर्म करते रहते हैं पाइनली अगर हम नहीं ढूंड पाते तो बड़ी शर्मिंदी और दुवधा में फोन करते हैं सौरी जी आपकी बेटी नहीं मिली इससे पहले अरे रे कॉंस्टेबल जी आप हमारी बेटी की तलाश कर रहे थे क्या आपको कंप्लेन लिखवाई उसी दिन रात को मेरी बेटी वापस घर पर आ गई आपको इंफर्म करना हम लोग भूल गए सौरी सर और फिर फोन पर जोर दोर से हसते हुए फोन कट कर देते हैं बेटी वापस आई तो हमें नहीं बताना चाहिए कंप्लेन लिखवाना जरूरी समझते हैं बताना जरूरी नहीं समझते हैं हमें नहीं जनता को नहीं है हर इंसान हमें गलट ठेहराता है एक और चाहिए लेकर आठंडी हो गई सब्सक्राइब सब्सक्राइब में अवं णियुक्त सब्सक्राइब सर साइन छiac़ удар में इलकाइब मैं यह सब्सक्राइब के जक्त वान परचाई ग्म यह सब्सक्राइब मैं जीशन चाहिए एटो आपके प्लेंट ना इसे पंपलेंट दी थी ना क्या हुआ पूलिए सर अपकी मेरी लड़की वापीस आगे थी और जिस कंप्लेंट के बाले में अटो प्लेज अटो बाइया रुको रुको ना प्लीज सर बेटा मेरी बेटी हॉस्पीटल में आ वहां तक छोड़ बेटो थैंक्स बेटा ओम्नी हॉस्पीटल अरे कुछ नहीं है छोटा प्राब्लम है हाइपोग्लेसोमिय कहते है इसे ज्यादा फिकर करने की जरूवत नहीं है बॉड़ी में शुगर लेवल जब कम हो जाता है या फिर सोडियम लेवल अचारा कम हो जाता है तब ऐसा होता है लड़की को अच्छी से हेल्दी खाना ख क्यों चलो चंपते हैं कभी वेरी बात महीं मालती हमेशां डायटिंग करती हो खाना नहीं खाती हो अभी आपने थोड़ी दिर पहले फोन किया था ना सर हां बूलिये हमारी बात नहीं पाई और अपने फोन कट कर दिया था आपकी बेटी से में बात कर सकता हूं थीकि मैं हालो सर उस दिन क्या हुआ था एक्चुली उस दिन मैं आनंदगर के बस टॉप पर वेट कर ले थी तो बहुत वीक्निस महसूस हूई सर ऐसे मैंने आखे बंद कर लिया उसके माद पता नहीं क्या हुआ उठके देखा तो बीश रोड के पास एक हॉस्पिटल में थी कौन सा हुस्पिटल प्रेग्ना हुस्पिटल सर नमस्ते सर आप मैं किर्थी के बारे में बात करने के लिए बैठो सर आपके बेटी कीर्थी पानी पीना चाहोगे यह ग्लास पानी लाओ आपके बेटी के बारे में बात करने के लिए पहले पानी पीलो किर्थी की मौत से पहले तुम चले जाओ बेठा वो बात नहीं है सर मेरी बात क्या बात नहीं है बेठा मेरी बेटी किसी के साथ गौंगती थी और वो पेट से भी थी फिर उसने हमें दोका दिया यही कहना चाहते हो न तुम तुम से पहले यहां पुलीस आ कर गई उन्होंने भी यही कहा रोज सुबह मेरी नींद खुलते ही सब यही सवाल पूछते हैं रोड पे चलने वाला हर इनसान मुझसे यही सवाल पूछता है सुन-सुन कर मेरे कान पक चुके हैं मैं दुखी हो चुका हूँ आखिर तुम यह सब क्यों जानना चाहते हो उसके बारे में जब तक हर इनसान तरह-तरह की बाते नहीं बना लेगा तो नींद नहीं आएगी क्या यह क्या है सर यह मेरी बेटी की रिपोर्ट है जब तीन मेहने पहले वो चक्कर खाकर गिर गई थी तब किसी ने उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया उसी से संबंधित रिपोर्ट है यह मा मैं जब यूस में था तब अप्रिया हॉस्पिटल में ऐसा अपने काह था क्या हुआ था हुम बस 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 देखो खाना ठीक से न खाने की वज़े से चक्करा कर गिर गड़ी वो तुम ठीक सिखाओ जी कहिए हाई तीन मैंने पहले कोई साधना नाम की लड़की यहां पर एडमिट हुई थी एक मिनिट कि इमर्जनसी में एडमिट हुई थी एमर्जनसी मतलब यूजुली एम्बिलेंस लेकर आते हैं एम्बिलेंस के डिटेल्स दे सकते हो क्या आप पुलिस है क्या आँजी नहीं सॉरी जी डिपार्टमिन के अलावहा भारवालों का इंफरमेशन नहीं देते हैं कि का कि एक हफते के लक्षमी माम की एक लड़की कोrama कि एम्रमिड किया था अप्डियोंस लेकर है थे अमीमस डिटेस आप कुछ दिस पि ए क्या-ट हम है कि पांच बहने पहले मोनिका नाम की लड़की हैं एडमिट हुए थी वन मिनिट फाइब मन्स अगो यह एमर्जनसी लेकर आये थी एम्बिलेंस में क्या यह सर्ट यह सर्ट कि कि आ ऐसे ने इसे कि और भी दिन्स करें सब्सक्राइब कि कि यह बात सुन कल का दिन मुझे सही नहीं लग रहा है तली का दिन से हैं कल सब के सब विसरजन की जल्दी में रहेंगे कल एक मचली को पगड़ नहीं होगा मैं हुआ है भूआ हे युब कर दो कि अगर कुछ बात निया तो क्यों मुझे इतना थो इन फोन कर दियो वैसा नहीं है मेरी फ्रेंड शूती है ना, वो चकर आकर गिर गई, उसे हॉस्पिटल लाये है, उसी के बारे में बात कर रहे थी बाद में कॉल करूँ क्या? कौन सा हॉस्पिटल? क्या हुआ? प्लीज सर, रास्ता खाली कर दीजे प्लीज, प्लीज, उस तरफ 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 शूती कहा है? प्लीज, रास्ता क्लियर कर दीजे, प्लीज, मैडम, प्लीज, सर, ओल क्लियर, ओल क्लियर एक्स्क्यूज में, हाँ, बोलिए यहाँ एक वाइट्रिस पैने हुए लड़की आए थी, आपने देखा क्या? अच्छा वाइट्रिस बाली लड़की, वो अभी थोड़ी देर पहले चक्कर खाकर गिर गई, हम लोगों ने एम्बूलेंस को कॉल किया है, कहा है? वो देखिये लड़की को लेकर जा रहे हैं शुरूती शुरूती टेंशन में हूँ मैं कि अब तक उसे लेकर क्यों नहीं आए यह अश्पिटल लेका? बिल्कुल, अम्बूलेंस पे मैंने नाम देखा था अपनी आखों से देखा था? बिल्कुल देखा था हलो, टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है? टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है? टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है? उस तरफ सर साई, सर को जो भी इंफार्मेशन चाहिए देदो ठीक है सर तेक है सर में मूताबिक निंके पांच किलो मिट्र से ज्यादा जाने के चांसे नहीं है मॉल रभी स्क दिरेक्शन वे पांच किलो मिट्र सरकल बनाओlaw किया सर्माल से सब में एक पांच किलो मिटुटर का सरकल अची पह अरुale निया हां डेक्शन बता हूं ओके सुनो वो लोग दसपना से लेके जगदंबा जंक्शन की तरफ जा रहे हैं ओके यहीं पर हूँ अब एम्बूलेंज को क्यों रुका रहा है कौन है तू अरे कौन है भाई हाँ नहाँ शुरुती इसमें नहीं है अच्छा अभी अभी एक अम्बूलेंस ने सिटीपुरम जंक्शन क्रॉस किया है ओके ओके जा रहा हूँ सुनो सुनो संपत्विनाय टेंपल से लेफ लेलो और फ्लाय ओवर पे जाओ प्लाय ओवर ओके वो तुम्हारे सामने ही है हाँ बस सौ मीटर की दूरी पर है हाँ अब यहारे खुलो रुक जाओ निहा इसमें भी नहीं है मैडम रेल्वे सेशन के पास अच्छा रेल्वे सेशन की तरफ एक और आम्बिलेंस जा रही है अब लेफ या राइट लेफ लेव लेफ लेड़ो ओके वो तुम्हारे बहुत पास है अच्छा ए कौन है रदी नेहा इसमें भी नहीं है आलिपुरम जंक्शन पोस्ट के पास एक एम्विलेंस बहुत देर से रुकी हुई है एलो नेहा है वो एम्विलेंस अगर वहां से हिले तो मुझे खबर करना है कि अच्छा नेहा इसमें कोई भी नहीं है ओ भाई कौन है तो कौन सी लड़की मेरा काड़ी ख़रा वो गया मैं कब से इधर ही हूँ लिसन लिसन हाँ बोलो रोजल की तरफ एक एम्विलेंस जा रही है वोके जा रहा हूँ राइट ले लो राइट पे वहां से स्टेट जाओ यहां से लेफ्ट ले लो लेट क्या वहां से स्टेट जाओ यहां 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 पर डड़ेंड है कुछ तो सोचो अपने पास टाइम नहीं है अच्छा सुनों अम्विलेंस सिग्नल के पास रुकी है प्लीज मेंकित पास्ट गोओ यहां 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 यहांग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अजिए अजिए आप आपके जारी है अबिलन समारे राइट से आपके जारी है तुम हिल भी नहीं रहे हो मौप भूप मौप पाच मौप भूप मौप भूप मौप六ण मौपा मौप भूप मौप भूप पमएदो वालुष深 वालुष डवाले मेन बुफ यहां बापी को नष्ट कर यब दू हुख को मारे बापी का नाश परे कोड़े दू होके बुग दे बापी को अज़ कोड़े देदू शक्ति कोड़े यह लगताए कोई बडी मचली है अब त्यां दिका लो यह इसको भी काटेंगी आज आहो, तो रगनाई! ईगाई! कर दो किल ने लोग की रख्षा करें रने की रह पचलत स्क पोड़िजाना हुआ है और अग अग्यासे जा निकलो निकलो हुआ हुआ है कर दो झाल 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 पॉझ इस लड़की को जानता है? बाल iushar को अञे हूँ, Sir वैसर दिने के बार छोड़े को कहा। छोड़ू डिया मैने छोड़ने को कहा। समंदर माग की कसम खाता हो, Sir और मज़े को सिख़फ के पता किस्ने छोड़ने को कहा?! इसने? बोल किस्ने!? किसने बॉर्ण इसके पीछे किसका हाथ है किसका हाथ है नहाँ मैं अभी आता हूं हुँ अध्याँ पर बड़ी मच्री है अध्यान निकालो इसको भी काटेंगी आच इस नड़की को ठाने वाला पही हूं सर मैंसिद्रे के बाद चोड़ेगो कहा चोड़ दिया मैंने समंदर माखी के समखानो सर किसके अध्याँ किसके दॉट्टर साब दॉट्टर साब एक पोस्पोर्टम केस है एमर्जनसी है देख लीजिये ना आफ्टर सिक्स पीम पोस्पोर्टम में नहीं करता है पताया ना किसके अध्याँ प्लीज सर थोड़ा अरजनसी है प्लीज सर जज की बेटी है सर उक्षाण सर्षाण रडि करो बोडीस गयाँ अव्यर आफ़र देख अव्यर आफ़र एक-व्यर आफ़र बोडीस गयाँ अव्यर आफ़र देख कर दो कर दो कर दो कर दो झाल थोड़ा और मुझा होती तो आच्छा होता क्या लाश के साथ इंसान की इच्छा पूरी होनी ज़रूरी है वो जिन्दा हो या लाश हो कुछ फरक नहीं पड़ता हावस पूरी होनी चाहिए पुमार आपने आगया आगया चलो आगया आगया देनियल पावार अरे गदे के बच्चे आया हूं कह भीना जा क्यो रहा है तुम बोलोगे तो ही मैं लिखूंगा ना इतना बड़ा इंसान जब जा रहा है तो बोलने के क्या सवरूत है चाचा लिख लो जोजब माधब आजा रहा हूं चाचा जी ये सब क्या है सब आने की बद करके जा रहे हैं समुंदर हमारी माँ के समान है रोज सुबह सुबह उस माँ पे विश्वास करके समुंदर में मचली पकड़ने जाते हैं किसी दिन समुंदर माँ अपने पसंदिदा इंसान को अपने गर्भ में छिपा लेती है जिनकी जरूरत नहीं उन्हें समुंदर से बाहर फेकती है हम मचलियों को पकड़ सकते हैं पर समुंदर की आंधियों को पकड़ नहीं सकते न बेटा इसलिए रोज कितने लोग आते जाते हैं गिंती करते रहते हैं वैसे तुम कौन हो बेटा मैं इलेक्शन सर्वे से आया हूँ चाचा आपके यहां कितने लोग हैं पूरे यहां कुल मिला कर 390 लोग रहते हैं उन में से 207 लोग तो मच्वारे ही हैं तो फिर सभी लोग समुंदर से आ गए हैं क्या यह लो दादा जो मशली आपने वांगी थी जाकर माजी को दे देना अरे रामू वो दाविद, रवी, चंदू, आरिया दो दिन से दिखाई नहीं दे रहे हैं तुम्हें समुंदर में दिखाई दिये थे क्या यहां पता दादा मैं समंदर के उस तरफ गया था वो दूसरी दरम के होंगे, मुझे कुछ नहीं बता ठीक है, पूरा बारह लोग आना चाहिए यह लफंगे कब आएंगे तुम्हें काम करो बेटा, कल सुबह सुबह ही आजाना और अपना काम कर लेना चलता हो बेटा बोलिये दादाजी वो लड़की नहीं रहने दो, आज का हो गया बात वो नहीं है, हमारे लोगों को किसी ने अबुलेंस रोक कर मारा ठीक है, घारा उन लोगों को भी ले के आँ कौनो बेटा तुम? सर, शिवशक्ती ट्रावल्स पीछे वाली बिल्डिंग है ओके सर, तैंक यू चलो यही है वो नवस्ते मालिक आप यहमारे भगवाने सर, आप कही कारण हमारे बच्चे कौनेंट स्कूल में बढ़ रहे हैं हाँ, फर्स्ट टाइम सभी मिलकर घर आए है आओ, मिलकर खाना खाते हैं अरे, आपके साथ? नहीं सर इतने दिन मेरे लिए महनत किया मिलकर खाना भी नहीं खा सकते हैं गया प्लीज, बैठो बैठो, बैठो बैठो प्लीज, तुम भी प्लीज, बी कमफिटेबल दादा जिंगी हाँ, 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 देता हूँ यह तुम लोग के लिए स्पेशली बनाया है खाओ, कमान, कमान खाओ खाओ, खाओ, खाओ शर्माओ मद, खाओ असल में क्या हुआ मालूम नहीं सर, उसको दबूर भैचेंद भी नहीं है जोर से आगे टक्कर मारा हाँ, सर मैं समझ गया इनके साद अच्छा रिष्टा बना के उन्हें मरवाना है क्या? आप बिल्कुल चिंदा मत किजिए सर इस बार उसे छोड़ेंगे नहीं, मार डालेंगे हाँ, हाँ, मार डालेंगे, मार डालेंगे खाओ उसे मुझ तक पहुचने का जरिया यही लोग है इसलिए इन सब को खाने के बाद मार डालने का सोच रहूं खा लो, खालो खाने के बाद ओ, कम ओन, प्लीज खाओ अरे, यह चिकन क्यों नहीं लिया? का ओ? का ओ? का ओ? शर्मा ओमत का ओ.. का ओ.. का ओ.. झाल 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 अगुर को हुँ जो अगुर को कि देखा बहुत मेरे हाथों से अच्छा तु अपने हाथों से ही अपने आपको मार देन यह कितना बड़ा दरिंदा है भगवान सारे कौरों की कुरूरता से भी बढ़कर इसकी अकेले की कुरूरता है हे बगवान अरे वो मेरे मामा का बोट है उस पर मत बैठ अरे उतर नीचे उतर रहा हूं ना अरे उतर रहा हूं ना इस तरगी को ठाने वाला महिँ सर अरे तु क्या कर रहा है यह चोटे यह बोट किसकी है यह यह मेरे मामा की बोट है उनका घर पता है क्या तूहट चल इनको दिखा के आते और कितना दूर है यह बहुत है बहुत है मामी आप से कोई मिलने आया है मैं एलेक्शन सर्वे की तरफ से आया हूँ एक बार आप अपने पती को बुलाएंगी वो घर पे नहीं है दो दिन पहले मशली पकड़ने गए थे मेरे ख्याल से एक दो दिन में आ जाएंगे एक ग्लास पानी मिलेगा हां अंदर आये साब आये ये लिजे साब राज अमा हां रुक रुक आती हूं मैं आ बैठिये साब मैं आती हूं पहरी कहो गए। भरी क्यों गए। तो प्रुआ हुआ है मार्य हलो बेठा कहा हूं मैं बहार हूं बताव ना आज रक्षा बंदन है ना? बेहन घर पर आई है रा देख रहे है तुम्हारी तेरे संग भीती रातें जीये हसी लम है तेरे संग की जो बातें बुने हसी सपने दिल में वो रख लिए लम है वो प्यार के बंदन है ये खुशियों भरा तेरी रक्षा करूँ मैं सदा तेरी दुआ साथ रहे तेरे साथ रहे मेरी दुआ सासुमा ये कितना क्यूट लग रहा ना इस फोटो में प्रिया जब पैदा हुई थी तब लिया था ये फोटो प्रिया को उसके पिता से पहले और कोई नहीं देखे इसके लिए दर्वाजा बंद करके पिता के आने तक वही पर खड़ा था वो हुआ है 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 अब आने से पहले दोर नॉक कर क्या सकती थी मारे बीच पे फॉर्मालिटीज ये मुझे पता ही नहीं था सॉरी मेठो मैरे जो गिफ्ट यह वो पसंद आया देखा निहां बहुत बढ़ी है जूट उनसे बोलो जो तुम्हें जानते नहीं है उनसे नहीं जो तुम्हें जानते हैं हां वो मैं बिज़ी था इसे लिए एही देखा तो नहीं बोला चाहिए था देखा एसा जूट क्यों बोला नेहां वही तो कह रहा हूँ कुछ काम था इसे लिए नहीं दुकर यृटा होूँ लॉचम्हा है box बहुत अच्छा है क्यों इतना वियर्ड बिहेव कर रहे हैं तुम मैं कहां वियर्ड बिहेव कर रहा हूं नॉर्मल ही तो हूं नॉर्मल नहीं हो तो नॉर्मल होते तो कहते नेहां ये हो गया है नेहां वो हो गया है हर बात तुम फोन करके बताते हो अभी फोन करती हूं तो म कै तुम मुझे छोड़ना चाते हो, अगर बीच में ही मुझे छोड़ना चाते थे, तो शादी तक बात क्यों ली कर आये तुम, मेरे घरवालों को क्यों मनाया तुमने, आखिर पुछ तो बोलो तुम, मेरी हालत तुमें समझ में आ रही है, तुम्हारी भी तो बहन है ना अगर उसके साथ किसी ने ऐसा ही किया होता तो तुम क्या बताओ मैं तुम्हें शादी से दो दिन पहले मेरी बहन मरने जा रही थी यह बताओ तुम्हें शादी से पहले वो प्रेगनेंट हुई, वो कौन है यह पता नहीं, यह बताओ मैं तुम्हें, कुछ, कुछ बातें प्यार करने वाली लड़की से ही नहीं, खुद की मा के साथ भी शेयर नहीं कर सकते, मेरे हाथों से मैंने प्रिया का अबॉशन करवाया, मौत से भी बड़ी खुश्या में हर पर डूबी रहे, छूना सके तुझे कोई गम मेरी कमीना महसुस हो, तुझको मेरी बेहना मेरी दूआ साथ रहे, तेरे साथ रहे मेरी दूआ, मेरी दूआ, साथ रहे याया, आरीम साथ हो जाएगा दीदी, सुनो ना, आज़ बहुत अच्छे लग रहे हो तेंक्यू पर आपने जो डियो लगाया न वो बिलकुल अच्छा नहीं है आपके लिए मेरे पास अच्छा डियो है यह लीजे अच्छा है 200 की है दीदी पर मेरे पास तो 500 का नोट है मेरे पास छोटे नहीं है दीदी थम रख लो थैंक्स दीदी प्रमुक व्यापारी व्योंकेश रगुपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरण हो चुका है पुलिस का मानना है कि यह व्यापार में हो रहे जगडे की कारण हुआ होगा सुनो एक बार न्यूस देख लो शहर के कमिश्णर राजना ठाकूर खुद इस केस की तहकीकार कर रहे हैं कि शह क्या जिंदगी है करोड़ो रुपे का खरुचा करें बंगला पानाते है और एक कप कॉफी भी नहीं बिलाते एसे बच्चों का ध्यान रखेंगे तो बच्चे भागेंगे नहीं तो और क्या करेंगे? भाई एक चाह दे ना है? क्यों भाई या इतने कुछ से में क्यो लग रहे हो? क्या बदाओ भाई, लड़की को गुम हुए छे घंटे हुए, इतनी देर के बाद कंपलेंट कर रहा है, छे घंटे में तो लोग बार देश चले जाते हैं, इतनी तो समझ होनी चाहिए, वैसे तो हमारे आउफिसर को सुनी चाहिए, हमेशा पैसे वालों की नहीं सुनी चाहि नहीं है, यह कोई काम है, इसलि तो अच्छा घर जमाई बन जाता है, हेलो नेहा, तुम, मैं सौम्या की फ्रेंड हूँ अंकल, अंटी कहा है, ऊपर जाओ वही होंगे, ओ क्या अंकल, बेटा, एक मिनिट, अ अंटी ने सुबसे कुछ नहीं खाया बेटा, ट्राइटो फीद हर सम्थिंग, ओके सुनो, मैं उस लड़की के रूम में, हाँ, गट, वो लड़की कौन सा फोन इस्तेमाल कर, मुझे किसे पता होगा, बेट के बगल के सॉकेट में किसी ना किसी कंपनी का चार्जर होगा, देखो, हाँ, दिखाए दिया, एक मिनिट, उसके पास आइफोन है, आइफोन यूज अब बगल में किया कि रखा है , डॉल्स, पैंस , के मातापिता के साथ वाले फोटो लेकिन मा के साथ फोटो्स ज्यादा है, मा के स्व्यादा फॉटो भॉटोर ट्राइफोन हे siword ज्यादा है , उनकी मा का नाम प्रभा का नाम प्रभा ठी है, प्रभा होती टाइप करो यह भी रॉंग पास्वर है आपके बेटी की परस्टनल चीजने जेक करनी है शान्ती हाँ साब इन्हें सोमय के कमरे में ले जा थैंक यू सार चलिये साब यह भी रॉंग पास्वर्ड है एक मिनिट लाइन में रो इंस्टाग्राम जस्टन ट्राए करो जस्टन ट्राए करो जस्टन ट्राए करो हाँ ओपन हो गया यस अब सारी इंफॉर्मेशन मुझे जल्दी से फॉर्वर्ड करो उस तरह मैं साब कि अख संविया के बारे में कुछ पताचला नहीं मैंडर्ड मैंनम, इन्विस्टिगेशन चालो है. उके. उनकी चीजें थोड़ी चेक करनी है. यह. थैंक्यू मैंनम. हे बेबी, कितना समय? कहा हो तुम? और आते समय रेड बुल लाना मत भूलना. आपका कंट्रोल लूं का है? उधर, सर. वो फर्स्ट कैमरा उपन करो. हाँ, ओके, सर. सेकंड खोलो. पार्किंग का कैमरा उपन करो. हाँ, करता हूं, सर. लड़की यहीं से बाहर गई है, पर हमें ठीक से देखता है. आप कौन हो? मैं मेडिया, उनके साथ आया हूं. ऐसे है? हाँ. चली मिरे साथ. ठीक है. जरा यह कैमरा उपन करना? ओके सर. यह देखो. जरा यह कैमरा उपन करना? जरूर. रुको. जूम करना? यह लड़का कौन है? यह यहीं सिगनल के पास फूल बेशता है. थैंक्यू. यह लड़की को देखा है? हाँ, देखा भईया. इसे मैंने प्रेभी बेचा. तुम प्रेभी बेचते हो? नहीं भईया, उस दिन उस चाचा जी ने कहा था, इसलिए बेचा. अरे बेचा, जरा यहां आना. क्या होगा चाचा? मेरा सीर घुम रहा है. यह इस्प्रे बेच सकते हो क्या? तुझे मैं पचास रुपे देता हूँ. ठीक है दो. ठीक से देख, यह चाचा जी वही है? हां यही है भईया. ठीक से याद करके बोल. यही है क्या? यही है भईया, मुझे ठीक से याद है. वह जाग थेकने वाला और इस बुड़े का क्या संबंध है? यह मिला तो समझो बुठा मिल गया. चाचा जी क्या हुआ? तो समया नाम की लड़की का अपरन हुआ था और आज इसकी लाश मिली है. अपरादी में लाश को पुलिस स्टेशन के आगे ही ठेक कर शहर को हिला के रख दिया है. माता-पिता, रगुपती, राजु, प्रभावती करोना बंधी नहीं हो रहा है. पुलिस दिपार्टमेंट के लिए ये केस बड़ा सवाल बन गया है. ये अपरन एक बड़ी सोची संजी साजी है. ए! कह रहा था ना, पर तुम सुनोगे कहा? पुलिस स्टेशन के सामने ही लाश को फेक ना, ये कोई छोटी बात है क्या? अगर जानने के लिए सेद्यून टीवी नाइंट. बाहर मामला कितना घरा में देखो. आहां, बहुत करम है इसलिए. थंड़ा उने से पहले जल्दी पी ले. प्रमुप्यापारी ग्योंके श्रेभुपती राजू प्रभावतिकी पेटी सौम्या का अपरन हो चुका है. पुलिस का मानना है कि ये व्यपार में हो रहे जंगडे की कारण हुआ होगा. ए, तुझे ड्रक्स की आदत है क्या? आरी ये ड्रॉग एडिक्स विख रहा हुआ हूँ. पुछ रॉट्ट का ये विख रहा हुआ है। अब ए, क्या कर रहा है। शी इड्रॉग एडिक्स को नॉबल डोस देतें तो काफी नहीं है, इसलिए वो होश में आ गई. इसने मुझे देख लिया, अगर मैं बाहर गया तुम्हें पकड़ा जाओंगा, मुझे जेल नहीं जाना, मुझे जेल नहीं जाना, I need to kill her, I need to kill her, इसे मैं जिन्दा नहीं छोड सकता, जिन्दा नहीं छोड सकता तू पागल होगे क्या, क्या कर रहा है, रुको, इसे मेरे बारे में पता चल गया है, इसे जिन्दा नहीं छोड सकता, बाहर डालेगा क्या, तो इसे छोड दू क्या, इसे छोडने का मतलब, एड्रेस, डूर नमबर के साथ दे दिया समझो, इस लड़की को अगर मार दिया, तो प्राबलम हो जाएगी, छोड़ दूँगा तो यही बाहर जाने के बाद, और बड़ा प्राबलम खड़ी करतीगी, तू जल्दबाजी मत कर, सोचते, अफरन करना गलत नहीं है, सबू छोड़ना गलत है, इसे लिए इसे छोड़ूँगा नहीं, तुझे समझा रहा हू तुने देखा उसे और कुछ देखने का हाक नहीं, नहीं, पकड़ा जाएगा, पकड़ा नहीं जाओंगा कहा ना, कौना तुम, बात कर रहा हूं समझा, शु, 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 शुट अब, तुने बहुत बड़ी गालत ही कर दी, इतने दिनों से लड़कियों को लाकर, तेरी जरूरत पुरी होने के बाद उन्हें हॉस्पिडल में छोड़ देते थे, जिन्दा रहती थी, इसले किसी को कुछ पता नहीं चलता था, अगर ये लड़की नहीं मिली तो पुलिस अलर्ट हो जाएगी, अब इस लाश का क्या करोगे, सिटी के कमिशनर इस समय इस केस की तह येस, मैं आपका फोन बहुत टाइम से ट्राई कर रहा था, लग नहीं रहा था, ओ, सॉरी, मैंने फोन नहीं देखा, आपको न्यूस पता ही होगा, बॉम देवा रगुपती राजु की बेटी को मार कर, पुलिस टेशन के आगे फेक दिया गया, उसकी बड़ी को आपको ही अपकी अटोप्सी करना होगा, ओ, ओ, ओके, आप चलिये, मैं आता हूँ, ओके, थेंक यू, दॉक्तर मनोग कुमार, MS, फोरण सेख पाथॉलोजी, सुपरिंटेंटेंटन्ट ओफ, मरने वाले को बचाने के लिए इस शहर में सौ हास्पिटल है पर मरने के बाद भले वो सीम हो या सीम का बेटा हो उसके लाश को मेरे पास ही लाया जाता है Now, do you understand? मेरे पुरे करियर में एक बॉड़ी का ओपसी करते वक्त फर्स टाइम मेरे हाथ काप रहे थे एक बड़े रोड से सर पर मार मार के उसका अफसार बुड़ी तरफ बुड़ दिया definitely he's not a human मार के लाश को पुलिस टेशन के सामने ही फेग दिया मतलब look at his bloody confidence उसे किसी ने पकड़ा नहीं से लिए खुला चैलेंज कर रहा है I request all the police to find him immediately police department को 100% मेरा support रहेगा future में ऐसा कभी भी कुछ हो जाता है तो मेरे पास ही आना my deepest condolence to her parents I am so sorry sir, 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 sir! Sir, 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 sir मॱ me şidd Kabul you are officially insane now उस लड़की को किसी भी तरह नाइ भी आ rival यह गुम हुई लड़कियां साधना, कुर्ती, सौम्या, इन में से हमारी प्रिया भी थी ऐसे कितनी सारी लड़कियां हमेशा गुम हो रही है असल में बात यह है कि इन में से किसी एक कभी प्रोफेशनली या फिर परसनल कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है वो लड़की को सिलेट करने के लिए भी कोई पैटन फॉलो नहीं कर रहा है वांबे कॉलिर में गुम होने वाली क्यूर्थी उसे कहीं गजवा का हॉस्पिटल में भरती करवाया गया सिता मदारा में गुम होने वाली साधना को पास के इसा का थोटा में भरती करवाया मिंडी में गुम हो जाने वाली लड़की संजाना को दुबारस से मिंडी में पर्ती करवाया कृष्णामूर्थी हॉस्पिटल में यह सब एडमिट हुई थी एक ही रीजन से हाइपोग्लेसीमिया मतलब शुवर लेवल्स टाउन होकर विदिन नो टाइम बॉड़ी टी हाइडरेट होकर चक्करा कर गीर जाना एक या दो लड़किया इस प्रॉब्लम से एडमिट होती तो में इतना ध्यान नी देता पर एडमिट हुई हर लड़की इसी रीजन से एडमिट हुई है और तब मेरा इस पीशे पर ज्यादा ध्यान गया और देन आइ स्टार्टे रिसेर्चिंग फॉड़िस हाइपोग्लेसीमिया को अननैचरली भी अटाइक कह सकते हैं इल एक्स्प्लेन यू 1960 में रॉबर्ट टिसोज असाइंटिस ने हाइपोमिसीन की खोच की उसके खोच करने का मेंड रीजन था एक इंसान का वेट कम होने के लिए ये ड्रक्स लेने के बाद इंसान की बॉड़ि डी हाइडरेशन होना शुरू हो जाती है तभी वो बॉड़ि के साथ एक घंटे वरकाउट करेगा इस ड्रक को प्रोफेशनल सर्विलेंस के बिना लेना इल्लीगल कहकर बंद कर दिया जहां जाओं वहां रास्ता बंद पड़ा था एक दूसरे से संबन ना रखने वाले इंसान मचली पकड़ने वाले मचवारे शकुनी के जैसा एक बुठा ये सब के वाले एक नाटक के पात रहें इन सब को एक ही स्टेज में खिलाने वाला निरिदेशक कौन है टोटली कन्फ्यूस्ड हूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें क्या साक्षात अरुजून के आने के बाद भी उसे समझ में ना आया ऐसा चक्रिव्यूसेट किया है पर उसे ना समझने वाला विशह यह है कि उसे ढूडने वाला कोई अरुजून नहीं है बलकि गुरुक्षेतर को अपने हाथ से खुमाने वाला श्वत्थामा है असल में हमें सारे मिलने वाले लोग सच कहरें इस बात की क्या गैरंटी है मैंने उनके बात सुनकर भरुसा नहीं किया है नहा आखे उनकी आखे जूट नहीं कह सकती हमारे प्रदेश की राजधानी वाले इस शहर में फिर से एक हाथसा हुआ है शहर के बीचो बीच होने वाले वाले वाइजक सेंटर मॉल में कुछ लोगों ने संध्य नाम की लड़की का अपरण कर लिया था और ख़र यह है कि सर कौन है आप मुझे आपका CCTV फुटेज देखना है सॉरी सर इस कॉन्फिदेंशियल आपको नहीं दिखा सकते दस हजार सर ग्यारा बजी मेरी शिफ्ट खतब हो जाती है आप 10 मिनिट पहले आजाओ मैं दिखा दूँगा हलो हलो नहा फोटो आगया क्या आगया ओके और जिंटली मैं जैसा कहता हूं वैसा करो क्यों मैं जैसा कह रहा हूं वह करो सेकंड फ्लोर ओपन करो रुगो रुगो इस लड़की को फॉलो करो ठीक है सर नेक्स्ट रुगो रुगो पॉस करो जून करो उस बुट्टे को फॉलो करो उस बुट्टे को फॉलो करो सर वहां पर कोई कैमरा नहीं है कैसे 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 बैक ओके सर बैक करो और बैक और और ओके सर रुख जाओ पॉसे फॉलो करो फॉस्ट फॉर्स फॉर्स फ्लोर यहां पर कैमरा नहीं है सर कार पार्किंग में पार्किंग में पार्स करो शिवा शुक्ति ट्रेबल्स कार शुक्ति ट्रेबल्स क्या शुक्ति ट्रेबल्स क्यूंट जुकूंगुंग। भी नहुत है। क्यूंग। प्रीष हेवाला बिदिंग। प्रीष्ण नुकूझे ठीष्टू प्री उस मोराणन थे हैं। यहाईग। ग्रीष्ट रखला सौमया है। यह आपने सव्या का पोस्ट मॉटम किया था नो यह उस के से के आरे मुझे कुछ इंफरमेशन चाहिए आप पुलिस में क्या है नाई सर अब मुझे है नाम के ड्रक्स के बारे में छोटे इंफरमेशन चाहिए ओके लेट में में कोफी पर यू सब्सक्राइब कोफी सब्सक्राइब कोफी पीते हुए बात करते हैं सब्सक्राइब कौन है वो पागल है महरने के लिए खुदी आया है पहले से क्या रहा था ना अब क्या करोगी एक्सक्यूज मी सर यह मेरी दादाजी है तो दिन से दिखाई नहीं दिये है घरवाले बहुत टेंशन में है सुनो बोलो निया मैंने पुलिस्टेशन में कंप्लेंट कर दी है ओके गुड नेक्स्ट प्लान क्या है मैं बता हूं निया कोफी मतलब अलो बेटा मुझे कोई फॉलो कर रहा है तुम टेंशन मतलो जैसा क्याता हूं ऐसा करोगा ठीक है बेटा अब कहा हो एवी पी रोट से उश्या जंक्शन की तरफ जा रहा हूं बेटा उदर से लेफ ले लो ठीक है बेटा सुनो उन्होंने उश्या जंक्शन से लेफ ले लिया है ठीक नेहां अब कहा पोशें कामत रोट पर हूं पिटा रामनागर जंक्शन की तरफ जाना बोलो निया रामनागर जंक्शन की तरफ जा रहे है अभी अभी पोर्ट पे एंटर किया है पोर्ट नेहां उसे कोई गाइड कर रहा है तुम अजटली महा से चली जाओ क्या हुआ कोई ट्रैप कर रहा है क्या मैं नहीं चाहता तुम इस पर फसो लेकिन मैं जैसा कह रहा हूं मैं सख करो नेहां पोर्ट के तरफ आए उस ट्रक को फॉलो कर की तरह अगया पिटा अभी राइट ले लिया पिटा स्ट्रेट आजा स्ट्रेट आजा आजा आरहो पिटा फास्ट आरहो पिटा स्टाप अठीक है पिटा वह मेरे सामने से आरह एपिटा उसामने आ गया जाओ पिटा बेटा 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 वह मेरे पास अगया मुझे बाड़ भॉटर में पाई कर दो किब दो कर दो का याचा नाचा लुग जुग नुग डिलुड तर दुग जुग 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 धुग भैं जुग एपनुछ है वाया कोई आया है यह कार नमर किसका है पता है यह तो दोक्टर मनुच कुमार कार है सर कर दो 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 कि वेल्कम डॉक्टर मनोज कुमार सफेद कोट में बहुत अच्छा खेल खेलते हो आखिर पकड़े गए पापा कह रहा था ना मेरी बात माना क्या पापा मेरी बात माना क्या पापा पस दूबरा नहीं करूगा बेटा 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 शांत हो जाओ वो छोटा बच्चा है बेटा अंजाने में किया होगा उसे माफ कर दो बेटा आपको जो लुक्सान होगा वो पैसे से नहीं चुका सकते बेटा अगर ये बात बाहर किसी को पता चल गए तो वो कभी भी डॉक्टर नहीं बन पाएगा प्लीज दया करके बाहर किसी को मत पताना मना मत कीजिएगा प्लीज मारा इसलिए दुख हो रहा है नहीं दर दो रहा है एक बात याद रखो अंजाने में किया तो गलती है और सब जानते हुए भी करना निर्भैता होता है कितना भी महान इनसान हो जो गलती की है वो किसी को पता नहीं चलता पकड़ा नहीं जाता तब तक ही लोग उसकी इज़त करते हैं इसलिए गल्ती पता होने बाले इन दोनों को इसलिए गल्ती पता होने बाले इन दोनों को आपके साथ मार दिया जैसे आपने कहा था ना मैंने बिल्कुल वैसे ही किया पापा अच्छ कोमार के कांने बिल्कुल ना शक्मार अगर किसी को बताया, तो मैं तुम्हे भी मार दूगा दादा, मैं अनाद हो जाओगा दादा, प्लीज, किसी को बताया ये मत, प्लीज दादा, प्लीज, ना आपका बेटा हो ना, प्यारा बेटा हो ना, आप मेरा ध्यान रखेंगे ना दादा, प्लीज, दादा, प्लीज तुने उन लोगों को क्यों मार डाला, बिटे? दादा, वो लड़की के साथ जब मैं ऐसा कर रहा था, तो उसने मुझे देखा. इसलिए उसने अपनी मा को जा के बताया. उसने अगर देखा ही नहीं होता, तो कुछ गड़बड नहीं होती न, दादा? सबी लोग आप जिसे देखके भी अंजान नहीं बनते न, दादा? हाँ, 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 हाँ. पापा, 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 क्या कर रहा है मैं बागल कहीं के? इख कुछ! हाँ, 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 हाँ! अब अफ ऐस अब चाँ, सुनसा है औिर लॉड़ारा झाल भाः है? अब। है अब। अब। वैग अब। लग है अब। तुड्राइब नुड्राइब नुड्राइब कियाब कित एग एक 56yd हुआ हुआ लुका रुका ये सब तुम किसके लिए कर रहा हो मुझे पता नहीं पर लड़कियों को उटा कर ले कराना उन्हें हरास करना ये सब हमारे पुरानों में है ये सब पौराने खताओं में है चलता आ रहा है ये गलत है तो कैसे और पौरान में ये भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवर किया तो भले ही दस्सर वाला हो या निन्यानबे भाई वाला हो सजा तो जरूर मिलती है और यही होता आ रहा है हुआ है पापा बेटा किधर हो बाहर हूँ पापा बुलिया ना जल्दी घर आ जाओ क्या हुआ पापा तेरी बहन को किसी का फोन आया था घर आकर तोड़ पोड करने की धमकी दे रहा है जल्दी से घर आ जाओ बेटा कौन है हो पापा अब किसने चल्द समके को बात क्यों नहीं कर रहा है रिया क्या हुआ को बात क्यों नहीं कर रहे है कोई और नहीं तुम्मारा भान'. स्वांद कि कई कॉम्हार झाल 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 भूमी भूमी जैसे माँ भी होती है बहुत सारी कठीनाईयों को सहती है बहुत सार अभार उठा लेती है और दुनिया में मर्द बस उस पर अपना हग चताते हैं कभी उसकी तरह सहे कर दो दिखाओ मर्दों की सारी मर्दान की बहार निकल जाएगी वो अपना अस्तित्व भूल जाएगे भूमी को बचाने के लिए हर खर में एक पेड़ूगाने के लिए कहा गया है पर मा के समान लड़कियों को बचाने के लिए कौनसा पेड़ूगा ना होना